ओम शांति। आज हम ध्यान करेंगे पूरी शांति के साथ, अपना ध्यान केंद्रित करेंगे अपने ऊपर। सबसे पहले गहरी सांस लें, एक से चार तक गिनें और इस सांस को छोड़ दें। धीरे धीरे अपना संपूर्ण ध्यान अपने पैरों के तलवों पर लेकर आएं। फिर पैरों के अंगूठों के ऊपर। अब महसूस करें कि आप एक ऊर्जा चक्र से जुड़ चुके हैं जो कि धरती का है। आप धरती के ऊर्जा चक्र से बहुत शक्तिशाली रूप से जुड़ चुके हैं। अब ये ऊर्जा ऊपर की ओर उठना आरंभ हो चुकी है। इसी विश्वास के साथ अपने ध्यान को एक बार फिर से ऊपर की ओर लेकर जाएं और अपने इष्ट की छवि अपने मन में बना लें। अब एक एक करके अपने इष्ट की छवि को पैरों से ले देखना आरंभ करें और देखते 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 अपने इष्ट की पूरी छवि को आत्मसात कर लें। ध्यान को एकाग्र रखें, मन को शांत रखें और इसी अवस्था में बैठे रहें। गहरी सांस लें और छोड़ें। उसके बाद जो भी आपके मन में ईश्वर से, अपने इष्ट से कहने की इच्छा है, उसे कहना शुरू कर दें। हो सकता है इस प्रक्रिया के दौरान आपके आंसू आए, आपके मन में बोझ आए, लेकिन जैसे जैसे आप परमात्मा से अपने मन की बात कहना शुरू करेंगे, ये स्वयं हल्का हो जाएगा। कहना आरंभ करें।
और जब यह संपूर्ण हो जाए तो ओम के एक उच्चारण के साथ इस ध्यान को अंत करें। कुछ देर आंखें बंद करके बैठें और दिव्य कृपा का आनंद लें। इस ध्यान को करने से आपका मानसिक तनाव कम होगा, ईश्वरीय चक्र जागृत होगा और आप परमात्मा से जुड़े रहेंगे। संसार के कष्ट और पीड़ाओं का प्रभाव कम होगा। धन्यवाद। आपकी दोस्त Hritu Kaushal.